सभी लोगों का UMMEED LAW CLASSES में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है दोस्तों। तो सभी लोग जल्दी जल्दी लाइव जुड़ जाइए क्योंकि नए नए Provisions हम पढ़ रहे हैं दोस्तों। तो देखिए, हम पढ़ रहे हैं भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, जिसमें बंधपत्र की हम बात करेंगे। आपको पता है हमने दो जो इससे रिलेटेड थे वो पढ़ लिए हैं। एक तो हमने बेल पढ़ ली, एक हमने bail bond पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? bond पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? bond हम पढ़ेंगे आज के इस सेशन में दोस्तों। तो जल्दी जल्दी सभी लाइव जुड़ जाइए। अब देखिए, इसमें आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि जो भी 25 हाई कोर्ट्स की तैयारी कर रहे हैं, 25 हाई कोर्ट समझ रहे हो, 25 के 25 में नहीं लगना है, यानी कि जो ऑल स्टेट का एग्जाम देते हैं वो चाहते हैं कि हमें एक ही जगह सारी चीज़ें मिल जाए, तो उन जुडिशियल एस्पिरेंट्स के लिए, एलएलबी स्टूडेंट्स के लिए, अदर एस्पिरेंट, क्लेट एस्पिरेंट के लिए प्री प्लस मेन बैच है। तो प्री की भी तैयारी और मेन की भी तैयारी, ठीक है। तो उसकी तैयारी के लिए आप लोगों के लिए लॉ फाउंडेशन बैच जो है स्टार्ट किया, जिसमें आपकी मेजर एक्ट्स आ जाएंगे, माइनर एक्ट, लोकल लॉज आ जाएंगे, हिंदी इंग्लिश वेरी इंपॉर्टेंट, आपको पता है कईयों में प्री मेन दोनों में होती है और कईयों में सिर्फ मेन में होती है। तो वो सारी हर्डल्स को हटाने के लिए वो भी आपको जोड़ा गया। साथ में जीके जीएस भी आ जाती है, कहीं में जनरल नॉलेज और, अ, जनरल साइंस आ जाती है, आपके करंट अफेयर्स आ जाता है, ठीक है। जजमेंट राइटिंग, ऐसे राइटिंग कैसे ऐसे लिखना होता है, हिंदी इंग्लिश में जजमेंट कैसे राइट करते हैं, तो वो सारी बातें आपको इसमें सिखाई जाएगी टेस्ट सीरीज और नोट्स के साथ में। तो फॉर ऑल जुडिशियल एग्जाम्स के लिए आपको तैयार रहना है दोस्तों। इसके लिए आपको UMMEED CLASSES की जो ऐप है वो डाउनलोड कर लेनी है अगर आप ये लॉ फाउंडेशन क्या चाहते हैं, बैच चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पर 25 हाई कोर्ट्स की हमने बात कर ली कि कितने हाई कोर्ट्स है टोटल, 25 हाई कोर्ट्स है, ठीक है। चलिए, पहले क्या था अब क्या है, तो पहले सीआरपीसी 1973 था, अब क्या हो गया, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता द्वितीय 2023 हो गया। पहले सजा के लिए टाइमलाइंस तो थी, लेकिन और टाइमलाइन जोड़ दी, और उसको क्या करने के लिए, और भी ज्यादा सख्ती बरतने के लिए। धारा 484 थी पहले, अब आपकी कितनी हो गई, 531 हो गई। चैप्टर्स 37 थे, अब कितने हो गए, 39 हो गए, ठीक है। इसके अलावा इसको असेंट कब मिली थी, असेंट मिली थी 25 दिसंबर 2023 में, 25 दिसंबर 2023 में मिली थी। अब आप बोलोगे मैम एनफोर्स कब हुआ था ये भी तो बताएं, तो ये आपका कब होगा, जब सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट जब नोटिफाई करेगी तब होगा दोस्तों, ठीक है, तब होगा आपका। तो ये था पूरा एक, बोलते हैं ना कि परफॉर्मा, हमें पूरा रूपरेखा पता होनी चाहिए। बात करते हैं आज हम किस पर बात करेंगे, बंधपत्र यानी कि bond पर। तो ये कौन से चैप्टर से लिया गया है, चैप्टर नंबर 1।
प्रिलिमिनरी, प्रिलिमिनरी में से लिया गया है दोस्तों। और ये आपका कहाँ से कहाँ तक चलता है, एक से पांच तक चलता है, ठीक है। अब ये bond कहाँ दिया हुआ है, अब बात करें कि क्या सीआरपीसी 1973 में bond आपका दिया हुआ था, क्या इसकी डेफिनेशन नहीं थी या नहीं थी, तो आपका आंसर होगा कि नहीं थी। तो ये आपका क्या जुड़ा है, न्यू Provision जुड़ा है दोस्तों, न्यू Provision जुड़ा है। और ये कहाँ दिया हुआ है, ये आपका section number two, section number two के सबसेक्शन नंबर वन जो डेफिनेशन की बात करती है, जिसमें डेफिनेशन ए से लेकर के जेड तक है दोस्तों, ए से लेकर के जेड तक डेफिनेशन है, उसमें आपको bond यानी बंधपत्र की बात करते हैं दोस्तों, ठीक है। और हमने इससे पहले तीन Provision कर लिए हैं, वो कौन-कौन से हैं, एक हमने बेल कर लिया है, एक हमने bail bond कर लिया है, और आज हम करेंगे आपका bond. तो देखिए बेल तो मैंने आपको बताया था B for bail, B for bail होता है, बी फॉर क्या होता है, बेल होता है। तो ये आपका कहाँ दिया हुआ है, सेक्शन नंबर टू वन का सब सेक्शन, क्लॉज नंबर बी में आपका दिया हुआ है बेल। और bail bond कहाँ दिया हुआ है, bail bond आपका दिया हुआ है, ये आपका डी में दिया हुआ है दोस्तों, कहाँ दिया हुआ है, डी में दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर section number two sub section number one के डी में जो bail bond है उसको डिफाइन किया गया है। और आज हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, जो bond की बात है वो हम करने वाले हैं। तो ये bond आपका कहाँ डिफाइन है, ये आपका section number two sub section number one के कहाँ दिया हुआ है, ये आपका ई में दिया हुआ है दोस्तों। किसमें दिया हुआ है, ई में आपका दिया हुआ है। अब देखिए हम बात करते हैं, अब जो आपका नया कानून है भारतीय न्याय संहिता, जिसे आप आईपीसी कहते थे 2023 के लिए, तो फ्री बैच आप लोगों के लिए चलाया जा रहा है, जिसमें कंप्लीट कोर्स, टेस्ट सीरीज और नोट्स के साथ टॉपिक वाइज आपको टेस्ट मिलेंगे और पैनल पीडीएफ्स आपको दी जाएगी, ठीक है। तो पनिशमेंट के बारे में आपको रात को नौ बजे क्लास होती है दोस्तों, तो इसको लेना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। UMMEED LAW CLASSES पर इसके लिए आपको बने रहना है सभी जुडिशियल एग्जाम्स के लिए। तो रजिस्टर्ड अभी करें आप उम्मीद क्लासेस पे जाकर के अपने मोबाइल नंबर से अपने आप को रजिस्टर करना है और इन सब की पीडीएफ्स भी आपको मिल जाएगी ऐप पर ही और साथ ही साथ में टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी, अभी जो नए Provision पढ़ा रहे हैं। तो देखिए ये कहाँ दिया हुआ है, ये मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया, section number two sub section number one का अंग में दिया हुआ है बंधपत्र। तो बंधपत्र क्या होता है, बंधपत्र से प्रतिभूति के बिना छोड़े जाने के लिए कोई व्यक्तिक बंधपत्र या वचन पत्र, वचन बंध अभिप्रेत है। तो क्या बोल रहा है, पहला पॉइंट प्रतिभूति के बिना, प्रतिभूति के बिना, ठीक है। दूसरा पॉइंट है छोड़े जाने के लिए, ठीक है। तीसरा पॉइंट है कोई भी व्यक्तिक बंधपत्र हो या वचनबद्ध हो। तो तीन पॉइंट जब मिल जाते हैं तो क्या बनता है आपका बंधपत्र बनता है, ठीक है। तो ये तीन इसमें क्या है, एलिमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखिए जो आपको जिताने वाला जो कोर्स है हिंदी और इंग्लिश का, ये बैच भी हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जो सभी सरकारी नौकरी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। हम ये चाहते हैं कि आप एक बार ही लें और एक बार में ही सारे एग्जाम क्लियर हो जाए, यानी कि आपको दोबारा कोर्स को बार-बार खरीदने की जरूरत नहीं पड़े। वन ईयर की वैलिडिटी रहेगी, लाइव बैच रहेगा दोस्तों। तो संपूर्ण हिंदी व्याकरण और संपूर्ण जो कंप्लीट इंग्लिश ग्रामर है वो एक ही सब्सक्रिप्शन से कर सकते हो, वो भी मिनिमम प्राइस में। और इसकी प्राइस है दोस्तों मात्र चौबीस सौ निन्यानवे रुपये प्राइस है दोस्तों, ठीक है। अभी ऑफर चल रहा है दोस्तों, ठीक है। प्राइस कम है तो क्वालिटी में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। जैसा कि आप यूट्यूब पर भी देख रहे हैं किस तरीके के कंटेंट्स आ रहे हैं, कैसा पढ़ाया जा रहा है, ये सब आपको पता है, ठीक है। अगला देखिए, अब इसमें सेक्शन नंबर जो टू है उसके सबसेक्शन वन के ई में दिया हुआ है bond. किसमें दिया हुआ है? ई में bond दिया हुआ है। तो bond means a personal bond और एन अंडरटेकिंग। क्या होता है? अ पर्सनल bond और अंडरटेकिंग होता है फॉर रिलीज, फॉर रिलीज और किसके लिए? विदाउट श्योरिटी, विदाउट श्योरिटी के लिए होता है। तो bond में आपका क्या हुआ? Bond means a personal bond और एन अंडरटेकिंग। एन अंडरटेकिंग किसके लिए देना है? फॉर रिलीज के लिए, छोड़े जाने के लिए, विदाउट श्योरिटी, बिना किसी श्योरिटी के। तो ये आपका क्या हुआ? bond की पूरी परिभाषा हो गई दोस्तों। तो बाकी मैंने आपको बेल की, bail bond की, और आज हमने किसकी बात करी है? आज हमने bond की परिभाषा की बात करी है। तो देखिए यहाँ पर अब एपीओ के लिए भी आप तैयार हो जाइए। एपीओ के लिए भी आपका जो बैच है, एक बैच हो चुका है, अब दूसरा बैच हम चालू करने वाले हैं दोस्तों। तो इसके लिए भी आप UMMEED CLASSES से जुड़ सकते हैं। उम्मीद है तो जुडिशरी है, तो कंप्लीट कोर्स के साथ में, टेस्ट सीरीज के साथ में, पीवाईक्यूज और एमसीक्यूज के साथ में एक ही प्रयास से कैसे सफल हो, इन सभी के बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो देखिए जो आपका एपीओ है वो सफल हो जाएगा, क्योंकि उम्मीद है तो जुडिशरी है दोस्तों। UMMEED CLASSES आप लोगों के साथ में हमेशा तैयार हैं। तो मिनिमम रेट में बिल्कुल रियायत दरों पर आपको ये कोर्स मिल रहे हैं, तो अभी मौका है चौका मारने का दोस्तों, ठीक है। तो आप भी बन सकते हो एपीओ असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर बन सकते हैं। अब बात करें कि हमने तीन Provision अब तक नए पढ़े हैं, क्या-क्या पढ़े हैं मैम? एक तो बेल पढ़ा है, एक आपने bail bond पढ़ा है, ठीक है, और एक आपने bond पढ़ा है।
ठीक है, तो ये आपका बेल, तो बी फॉर बेल था, बी फॉर बेल था, और bail bond कहाँ था आपका, टू के सबसेक्शन वन के डी में bail bond था, और bond कहाँ दिया हुआ है, टू के सबसेक्शन वन के ई में आपका दिया हुआ है bail bond. और इन तीनों को ही किसके साथ में रीड विथ करना है आपको, ये जो प्रोविजंस हैं बेल्स एंड बॉन्ड्स का जो चैप्टर्स है आपका, जो पहले थर्टी थ्री था अब कितना हो गया, थर्टी फाइव आपका हो गया, जो चार सौ अठहत्तर से चार सौ छियानवे तक चलता है ऑफ BNSS दो हजार तेईस का। तो रीड विथ जब तक नहीं करेंगे, क्योंकि जब तक हम लॉ को लिंक नहीं करेंगे, उसको कनेक्ट नहीं करके पढ़ेंगे, तो हमें समझ में नहीं आएगा दोस्तों। ठीक है, तो इसका भी आपको पूरा ज्ञान होना चाहिए कि किसको किसके साथ में पढ़ना है। तो हमारी यही कोशिश है कि नए से नए प्रावधानों को आप तक पहुंचा सके कि क्या नए चेंजेस हुए हैं। अब आरजेएस के लिए भी आप तैयार हो जाओ, इसका भी नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है दोस्तों। तो देखिए, उम्मीद है तो जुडिशरी है तो राजस्थान जुडिशियल सर्विस का जो एग्जाम है वो भी आप अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट कोर्स टेस्ट सीरीज के साथ में और प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चंस तो हम सॉल्यूशन करवाएंगे, साथ में एमसीक्यूज भी करवाएंगे, तो डरने की कोई बात नहीं है दोस्तों। बहुत ही अच्छा और बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको तैयारी करवाई जाएगी। एक ही प्रयास में कैसे सफल हो इसके बारे में आपको पूरा समझाया जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो ये आरजेएस के लिए हो गया। तो दोस्तों कोई भी आपको प्रॉब्लम हो आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं और साथ ही साथ में हमारी वेबसाइट के थ्रू, ऐप के थ्रू हमसे जुड़ सकते हैं। सेशन आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मैम सेशन कैसा रहा, शेयर करें अपने और भी दोस्तों को ताकि नए लॉस के नए नए प्रोविजंस भी आप पढ़ते रहो। सब्सक्राइब नहीं किया है UMMEED LAW CLASSES के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करें और पीडीएफ लेनी है तो इसके टेलीग्राम चैनल से आप जुड़े रहिए दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए प्रोविजंस के साथ में। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।